अर्द्ववार्षिक परीक्षा 2022-23 कक्षा 8 हिंदी का जो असली पेपर है वो आपके मिल चुका है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको अर्द्ववार्षिक परीक्षा 2022-23 कक्षा 8 हिंदी का कंप्लीट पेपर देने वाला हूं। तो ये पूरा पेपर आपको एग्जाम से पहले अच्छे से आपको तैयार करना है। तो कंप्लीट पेपर है वो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो को आपको अंत तक देखना है। और सबसे पहले पेपर में आप देख सकते हैं निर्देश आपको दिए गए हैं। तो इसमें सबसे पहले आपके प्रश्न है कि प्रश्न संख्या 1 से 8 तक बहुविकल्पीय प्रश्न आपको दिए गए हैं, उनके उत्तर आपको उत्तर तालिका बनाकर उत्तर पुस्तिका में आपको लिखना है। तो इसमें प्रश्न संख्या 1 है आपके कि प्रत्यूष शब्द का अर्थ है, यानी प्रत्यूष शब्द का आपको अर्थ बताना है। तो इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन आपके सायंकाल, दूसरा आपके प्रातःकाल और तीसरा ऑप्शन आपके शीघ्र और चौथा ऑप्शन आपके दोपहर। तो कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा वो आपको बताना है। उसके बाद में प्रश्न संख्या 2 है आपके कि निमित्त शब्द का अर्थ है। तो इसमें 4 ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है आपके निर्मित और दूसरा ऑप्शन है उसमें के लिए और तीसरे में आपके कारण है और चौथे में आपके अभिप्राय है। उसके बाद में तीसरा प्रश्न है आपके कि मानव सभ्यता के विकास में अनूठी भूमिका निभाई है। तो इसमें 4 ऑप्शन आपको दिए गए हैं। क ऑप्शन में टेलीफोन ने और ख में आपके एस एम एस ने और ग ऑप्शन में पत्रों ने और घ ऑप्शन में आपके वायरलेस ने। उसके बाद में प्रश्न संख्या 4 है आपके कि बाज और सांप कहानी में सांप प्रतीक है, यानी सांप किसका प्रतीक है? तो क ऑप्शन में आपके भयंकरता का और ख में आपके कायरता का, स में आपके ग में आपके डर का और घ में आपके परतंत्रता का। उसके बाद में पांचवा प्रश्न है कि गवरा के अनुसार टोपी पहनता है। तो क ऑप्शन में आपके सेवक और ख में आपके राजा और ग में आपके गुलाम और घ ऑप्शन में आपके कैदी। तो कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा वो आपको बताना है। उसके बाद में देखिए प्रश्न संख्या 6 है आपके कि ग्रामीण महिलाओं ने साइकिल रूप में चुना। तो क ऑप्शन में आपके स्वाधीनता और ख ऑप्शन में आज़ादी और ग ऑप्शन में गतिशीलता और घ ऑप्शन में आपके उपयुक्त सभी। उसके बाद में प्रश्न संख्या 7 है कि वी उपसर्ग से बनने वाला शब्द है। तो क ऑप्शन में आपके कमजोर और ख में आपके बेकार और ग में आपके विशेष और घ में आपके उपदेश। उसके बाद में आठवां प्रश्न है कि किस शब्द में ए प्रत्यय जुड़ा है। तो क ऑप्शन में आपके मोरनी और ख में आपके देवी और ग में आपके नदी और घ ऑप्शन में आपके बुराई। तो इसमें भी आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा।
उसके बाद में देखिए प्रश्न संख्या नौ है आपके कि बस की मीट का, बस की सीट का किससे सही असहयोग चल रहा था। और प्रश्न संख्या दस है कि दीवानों के जीवन का लक्ष्य क्या है। और प्रश्न संख्या ग्यारह है आपके कि सुदामा की दिन दशा देखकर कौन रो पड़े थे। और प्रश्न संख्या बारह है कि किन परिवारों के बच्चे काम नहीं करते हैं। और प्रश्न संख्या तेरह है कि जिले में किस कार्य हेतु प्रशिक्षण शिविर है वो चल रहे थे। और प्रश्न संख्या चौदह है कि निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखो, जिसमें पहला है अनुकूल और दूसरा आपके आए। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके प्रश्न संख्या पंद्रह है कि निम्नलिखित शब्दों के तीन तीन पर्यायवाची शब्द है वो आपको लिखने हैं, जिसमें पहला है कमल और दूसरा है आपके बादल। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके प्रश्न संख्या सोलह से बाईस का उत्तर है वो अधिकतम आपको पचास शब्दों में देना है। तो इसमें प्रश्न संख्या सोलह है कि कवि को ऐसा विश्वास क्यों है कि उसका अनंत अभी नहीं होगा। और प्रश्न संख्या सत्रह है कि दीवानों की हस्ती कविता में ऐसी कौन सी बात है जो आपको सबसे अच्छी लगी। और उसके बाद में प्रश्न संख्या अठारह है कि पत्र जैसा संतोष फोन फोन या एसएमएस का संदेश क्यों नहीं दे सकता। और अथवा में प्रश्न है यहाँ पर पानी प्रात को हाथ छुयो नहीं, नैनन के जल सो पग धोए, पंक्ति में वर्णित भाव का वर्णन है वो अपने शब्दों में आपको करना है। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके प्रश्न संख्या उन्नीस है कि सांप उड़ने की इच्छा को मूर्खतापूर्ण मानता था, फिर उसने उड़ने की कोशिश क्यों की। अथवा में प्रश्न है कि गवरिया के स्वभाव से यह प्रमाणित होता है कि कार्य की सफलता के लिए उत्साह है आवश्यक है और सफलता के लिए उत्साह की आवश्यकता क्यों पड़ती है, तर्क सहित आपको लिखना है। उसके बाद में प्रश्न संख्या बीस है आपके कि इन शब्दों का प्रयोग करके आपको एक एक सार्थक वाक्य बनाना है, जिसमें पहला है खुशहाली, दूसरा उज्जवल है, तीसरा आपके निर्माण और चौथा आपके विज्ञान। उसके बाद में अथवा में प्रश्न है निम्नलिखित शब्दों के बहुवचन लिखिए, जिसमें पहला है कविता और दूसरा आपके बकरी, तीसरा आपके जाति और चौथा आपके पुस्तक। तो इनके आपको बहुवचन है वो लिखने हैं। उसके बाद में प्रश्न संख्या इक्कीस है आपके कि आपके पड़ोस में बाल विवाह हो रहा है और आप उसे रोकने के लिए उन्हें किस प्रकार से समझाएंगे। और प्रश्न संख्या बाईस है कि चौराहे को पार करते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। और प्रश्न संख्या तेईस है कि निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो ये आपको गद्यांश दिया गया है जो आपको अच्छे से पढ़ना है और इस गद्यांश में टोटल आपको चार प्रश्न दिए गए हैं।
तो इन चार प्रश्नों के आपको उत्तर लिखने हैं कि गद्यांश उसमें संवाद किन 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 के मध्य हो रहा है और बदलू की बनाई चूड़ियों की पू, पूछ कम क्यों क्यों हो गई थी और मशीनी युग के बारे में बदलू ने क्या कहा और बदलू के व्यथित होने का क्या कारण था। तो ये चार प्रश्न दिए गए हैं, इनमें आपको चार प्रश्नों के उत्तर है वो सही लिखने हैं। उसके बाद में प्रश्न संख्या 24 है कि निम्नलिखित में से किसी एक पद्यांश की सहप्रसंग व्याख्या कीजिए। तो इसमें आपको दो पद्यांश दिए गए हैं, एक अथवा में है तो इसमें से एक आपको करना है। और उसके बाद में प्रश्न संख्या 25 है आपके कि स्वच्छता के संबंध में दो विद्यार्थियों की बातचीत को अपने शब्दों में संवाद रूप में लिखना है। और अथवा में प्रश्न है अपने विद्यालय में सफाई कराने हेतु प्रधानाध्यापक प्रधानाचार्य को एक प्रार्थना पत्र है वो आपको लिखना है। और उसके बाद में नेक्स्ट है आपके प्रश्न संख्या 26 कि निम्न निम निम्नांकित में से किसी एक विषय पर 150 शब्दों में निबंध लिखना है, जिसमें पहला है आपके प्रकाश प्रकाश पर्व दीपावली और दूसरा है कोरोना वायरस 21वीं सदी की महामारी और स में आपके है स्वच्छ भारत अभियान और द में आपके गणतंत्र दिवस। और अथवा में प्रश्न है निम्नांकित में से किसी एक पात्र समूह को आधार मानकर 150 शब्दों में आपको कहानी लिखनी है, जिसमें पहला है मधुमक्खी और चिड़िया, दूसरा है खरगोश और कछुआ, तीसरा है शेर और खरगोश और चौथा है आपके लोमड़ी और अंगूर। तो ये कंप्लीट पेपर हिंदी का मैंने इस वीडियो के अंदर आपको बताया है। वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ शेयर करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपको लाइक करना है। चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए ताकि इस प्रकार की कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो।